यूपी विधान सभा के मौनसून सत्र की पांचवे और अंतिन दिन विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष अकलेश यादव ने प्रेस संबोधन में सरकार पर निशाना साथते हुए सियम योगी को कई मुद्धों पर खेरा अकलेश यादव ने दोरान महगाई, बिजली, बाढ़, सूखा आदी के मुद्धे पर सवाल खड़े किया इसके लावा परिवार बात को लेकर भी अकलेश यादव ने सियम योगी को आड़े हाथ हो दिया वहीं दूसरी तरफ उपमुक्यमंत्री प्रजेश पाचक ने मीड इसा हला बोल पार्टी के जो इनके ओपर ठपा लगा हुआ उसको और मजबूती ही करते हैं जब यह लोग को सदन में आते हैं अर्याजकता फहलाना काम, गुंड़ाई करना, ऐसे लोगों को प्रमोट करना वो उनके डिने में सामिल है आपको बता दें कि आज सत्र की आखरी दिन अखलेश यादो पूरी तरह से यूपी सरकार पर विभिन्य मुद्दो को लेकर हमलावर नजर आए अकलेश ने आज सदन में महगाई के साथ आवारा सांड, बेरोजकारी, दस्टाचार समेत कई मुद्दो पर सरकार को खेरा और कहा कि हम आए दिन ऐसे वीडियोज देखते हैं जहां कभी कोई बच्चा, कोई महिला या बुजुर को सांड उठा कर पटक देते हैं अकलेश ने कहा कि अगर कुछ नहीं कर सकते हैं तो अपने जिले में एक सांड सफारी ही बना दे वहीं सपा सुप्रीबो ने आगे कहा कि परिवारबात की शुरुआत आपने की थी लोग सभा सदस्य बने, मट के अध्धक्ष भी बने हमने देखा गोरकपुर में वीसी का क्या सम्मान है आपको बता दें कि सत्र के पहले दिन से ही सदन में गहमा गहमी का महौल रहा जावित पक्ष ने सरकार को महगाई, भेरोजकारी और कानू व्यवस्था के मुद्दों पर काउंटर किया तो वहीं सरकार की तरफ से हर सवाल का वाजीब जवाब पलटवार के साथ दिया गया बहराल इस खबर के बारे में आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करकी ज़रूर बताएं और देश दुनिया की तमाम खबरों से रहने के लिए अपडेट सब्सक्राइब करें मारा चैनल इंडिया पब्रिक खबर और बेल आइकन को दबान आप दुलकुल न भूलें झाल ऑ्कार के लिए उनस करें माल करें आप आप से शयलके का की ज़रूर टारी और या